हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ क्रिस्पी और बहुत टेस्टी चिली पोटैटो की रेसिपी। ये बच्चों का बहुत फेवरेट होता है, इसको आप इवनिंग स्नैक्स में ही बना सकते हैं। चलिए इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। मैंने बड़े साइज़ के तीन आलू लिए हैं, जो मैंने उन्हें लंबे काट लिए हैं। आप ना इनको पतले रखिएगा, ना ज़्यादा मोटे रखिएगा। मैंने काटने के बाद इसको अच्छे से वॉश कर लिया था। हमें इसको क्रिस्पी बनाने के लिए one table spoon cornflour add करना है। अगर आप चाहें तो इसमें food colour भी ऐड कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। food colour ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर दिया है। तेल गरम होते ही मैंने फ्लेम को लो कर दिया है। उसके बाद मैंने आलू के स्लाइस डाले हैं। आलू के स्लाइस डालने के बाद इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स, हमारे आलू के स्लाइसेस कितने क्रिस्पी हो गए हैं। फ्रेंड्स, मैंने एक कढ़ाई ली है, इसमें वन टेबल स्पून मैंने ऑयल डाला है। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाए, इसमें ग्रेटेड लहसुन, अदरक और हरी मिर्चें इसमें ऐड कर देना है। लहसुन, अदरक और हरी मिर्चें तेल में डालने के बाद इसको अच्छे से सोते कर लेना है। सोते करने के बाद इसमें हमें शिमला मिर्च चॉप करी हुई, प्याज चॉप करी हुई इसमें ऐड करनी है। हमें शिमला मिर्च और प्याज डालने के बाद इसको अच्छे से सोते कर लेना है। सारी चीज़ों को सोते करने के बाद वन टीस्पून vinegar डालना है, one teaspoon green chilli sauce, last में वन टीस्पून से ही कम Soya Sauce डालना है। सारी चीज़ें डालने के बाद इसको अच्छे से सोते कर लेना है। अब हमें इसमें फ्राई करे हुए आलू डालने हैं। आलू डालने के बाद इसमें one teaspoon Schezwan sauce डालनी है और one third cup tomato ketchup डालनी है। अब हमें एक बाउल में टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर लेना है और उसमें थोड़ा सा पानी डालकर एक घोल बना लेना है। जो हमने घोल बनाया था इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। और लास्ट में वन टीस्पून नमक और one teaspoon chilli flakes डालना है। और chilli flakes डालने के बाद इसमें हाफ टी स्पून काली मिर्च डालना है। देखिए फ्रेंड, हमारे चिली पोटैटो रेडी हो चुके हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।